इस वीडियो में हम लोग समझेंगे albuminus और non albuminus seed क्या होता है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको समझना हों कि double fertilization क्या होता है एंग्यो स्पर्म एक प्लांट में हम लोग देखते थे कि double fertilization का process होता था जिसमें first male gamut जो है वो fuse करता था एग से और इससे जागोर्ट का formation करता था इस प्रोसेस को syngammy भी बोलते हैं second male gamut ये fuse करता था polar nuclei से और ये इंडो स्पर्म का formation करता है इंडो स्पर्म जो है एक तरह का nutritive tissue है okay now after this process after double fertilization क्या होता है इस जागोट को develop होना होता है embryo में okay जागोट को किस में develop होना है जागोट को develop होना है embryo में okay so for for the development of जागोट for the development of जागोट to embryo इंडो स्पर्म का requirement होता है इंडोस्पर्म क्या करता है यह nutrition प्रवाइट करता है जाइगोट को ताकि वो इंब्रियो में डेवलप हो सके So after this जाइगोट is developed into embryo, the function of इंडोस्पर्म is completed, इंडोस्पर्म का जो काम था वो तो पूरा हो गया कुछ ऐसे seeds होते हैं जिसमें जाइगोट जब इंडोस्पर्म में डेवलप हो जाता है उसके बाद इंडोस्पर्म खतम हो जाता है पूरी तरह से Means it is fully consumed, so those seeds are called non-albuminous seed, okay The seeds in which no residual इंडोस्पर्म is present Okay, ऐसे seeds जिसमें कोई भी residual इंडोस्पर्म प्रेजेंट नहीं है क्योंकि इंडोस्पर्म का जो काम था जाइगोट से इंडोस्पर्म में डेवलप करवाना वो पूरा हो गया है और वो पूरी तरह से consumed Okay, so this is examples क्या है, pea, groundnut है Okay, कभी-कभी ऐसा होता है कि जाइगोट इंडोस्पर्म में डेवलप हो जाता है, फिर भी seed के अंदर कुछ ना कुछ इंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है, in a small amount, okay So, वैसे seeds को हम लोग बोलते हैं, albuminus seed, the seeds in which residual इंडोस्पर्म is present Residual इंडोस्पर्म is present, okay Residual इंडोस्पर्म जिसमें present होगा, वैसे seeds को हम लोग क्या कहेंगे, albuminus seed कहेंगे इसका एक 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 एक्शाम्पल है, kaster, okay दूसरा एक्शाम्पल है, maize, sunflower, okay So, this was all about albuminus and non-albuminus seed, okay Thank you so much